गवर्नर से नहीं हुई मुलाकात तो यूवक ने सुखना लेक में लगा दी छला शिराफ एक्टरी के सिक्योर्टी गाड की तेज़ार हत्यारों से हत्या लूटा लाखो का समान करमचारियों को तोफा सेवन्थ पे कमीशन के अनुरूप अगस से लागू विधान सबा चुनाव के दोरान प्रदान उप्रदान सरकारी गाड़ों का लिजी इस्तिमाल नहीं करेंगे बेटी के प्रेम विवास नाराज परीजुनों ने प्रेमी के पिता भाई और बहन को काट डाला स्वास्ते मंतरी की सस्ती दवाओ के लिए खास पहल मरीजों को मिलेगा बड़ा लाब अरेटोकों के लिए खुलेगा अपोवन विधान सबाब परीसर कमेटी देगी मंजूरी हिमाचल की मंडी में पहली बार इटली का किंग रौट किस्म का सेब पहुँचा निजी अस्पतालों पर दिल्ली सरकार की सकती हासे में घायलों का इलाज से मना करने पर कारवाई अब खबरे विस्तार से शहर की सुखना लेग में मंगलवार सुबैक व्यक्ती ने चलांग लगा दी रहगीर की सूचना पर सुखना पुलिस टीम ने तुरंत युवक को लेग से बाहर निकाल GMCH 16 में भरती करवाया सुत्रक अनुसार पंजाब से आकर युवक गवर्नर से मिलने की मांग कर रहा था लेकिन इजाजत नहीं मिलने से युवक ने लेग में चलांग लगा दी पुलिस बेहोश युवक को होश में आने का इंतिजार कर रही है जिसके बाद बयान दर्च कर पहचान और वजा के बारे में जानकारी प्राप्त करेगी नजीकी गाउं जस्ताना कला में बंद पड़ी एक शराव फैक्टरी के सिक्योर्टी गाड की तेजदार हत्यारों से हत्या कर लुटेरे लाखो रुपए का समान चुरा ले गए मृतक की शिनात 29 वर्षिये विजे प्रजापत पुत्र शिवा नंदन प्रजापत वासी गाउं समरा जिला और अंगाबाद बिहार के रूप में हुई है जो बतवर सिक्योर्टी गाड फैक्टरी में ही रहता था पुलिस ने अग्यात लुटेरों के खिलाफ लूट के इरादे से कतल का केस दर्ज किया है प्रदेश की मनोहरलाल सरकार ने करमचारियों के लिए सात्वे वेतन आयोग की सिफारिशों के अनुसार संचोधित मकान किराया भत्ता एक अगस से लागू करने के आदेश जारी किये है अब करमचारियों को शेहरों के अबादी के अनुसार बेसिक सेलरी का आठ, सोला ववग चोबिस फीजदी किराया भत्ता दिया जाएगा इस संचोधन से करमचारियों वग अधिकारियों को करीब 1190 रुपए से लेकर 6000 रुपए तक का फायदा होगा हर्याना में अगामी महीनों में शुरू होने जा रहे विधान सबा चुनावों के दोरान बोर्ड निगमों, स्थाने निकावों और विबिन सरकारी संस्थाओं के ब्रधान और उप्रधान सरकारी गाडियों का निजे इस्तमाल नहीं कर सकेंगे हाला कि उनको सरकारी कारेक्रमों वो बैटकों में सरकारी वहान ले जाने की छूट होगी हर्याना की मुझूदा विधान सबा का कार्याले 2 नमंबर को पूरा हो रहा है राजे के मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने हाल ही में लोकसवाचुनाव के दोरान उठे तमाम विवादों का पटाक्षेप करते हुए अचार सहीता से पहले निर्देश चारी कर दिये हैं तरन तरन सीमावर्ती गाउं नोशहरा ढाला में बेटी के प्रेम विवाह से नराज परिजनों ने दमाद के घर हमला बोल दिया और उसके पिता भाई और बहन को तेज़दार हत्यार से काट डाला वारदाज सोमवार देर राथ हुई प्रेम विवाह करने वाले लड़का लड़की किसी और गाउं में गए होने के कारण बच गए सुचरा मिलते ही मोके पर पहुंची पुलिस ने मामले की जान शुरू करती है सेहत एप परिवार कल्यान मंत्री बलबीर सिंग सिद्दू का कहना है कि अब सरकारी सेहत संस्थाओं में मुफ्त दवाओं की कमी नहीं आने दी जाएगी किसी भी मरीश को डॉक्टर वो मेडिकल स्टोर की लूट का शिकार भी नहीं होने देंगे क्योंकि पंजाब के सिविल अस्पतालों में जन उश्दी केंद्र खोले जा रहे हैं इन केंद्रों में बजार की उपेक्षा सस्ते भाव पर जेनेरिक दवाएं मिल सकेगी धरमशाला के तवोपन विधान सबा के पटल पर अब कानूनों बिलो और प्रस्तावों पर ही चर्चा नहीं होगी बलकि अन्य कारशालाएं भी लगेंगी इसके अलावा परियटकों के लिए भी तपोवन विधान सबा परिसर को खोला जाएगा इसी मौनसून सत्र में विधान सबा की कमेटी के समक्ष तपोवन परिसर के परियटकों के लिए खोलने का प्रस्ताव रखा जाएगा हिमाचल विधान सबा के सचीव यश्पाल शर्मा ने कहा कि धरमशाला के तपोवन परिसर को परियटकों के लिए खोला जाएगा मौनसुन सत्र के दोरान विधान सभा की कमेटी इसे सेदांतरिक मंजूरी देगी सेव खाने के शोकीनों को अब किंग रॉट का स्वाद चकने को मिलेगा हिमाचल की मंडी में पहली बार इटली का किंग रॉट किस्म का सेव पहुंचा है इस सेव का जहां स्वाद लाजवाब है वहीं इसकी कीमत भी काफी अधिक है 20 किलो की एक पेटी ढली मंडी में तकरीबन 3,750 रुपए की बिकी है दिली के मुखे मंत्री अर्विन केजरीवाल ने नीजी अस्पतालों को चेतावनी दी है दुरगटनाओं में घायल को यदि कोई नीजी अस्पताल इलाज करने से मना करता है तो उसके खिलाफ सक्त कारवाई होगी उन्होंने यह भी साफ किया कि दुरगटना में घायल के इलाज पर आने वाले खर्च का बिल देने पर निजी अस्पताल को पूरा भुकतान दिल्ली सरकार करेगी केजरी वाल ने इस मामले को लेकर दिल्ली सची वाले में मंगलवार को निजी अस्पतालों की बैठक बुलाई जिसमें उन्होंने साफ किया कि इस बारे में कोई समझोथा नहीं किया जाएगा दिली में मेट्रो पॉलिटिन सिटी बस लिमिटेड की सिटी बसों के स्टॉप पर अब इलेक्ट्रोनिक स्कूटर की सुविदा भी मिलेगी अगर आप सिटी बस से सफर कर रहे हैं और आगे भी शहर में कहीं जाना है तो इसके लिए ओटो या अन्य कैब लेने की जरूरत नहीं होगी कुछ चुनिंदा बस टॉप पर इसकूटर खड़े किये जाएंगे इन इसकूटर को मुबाइल एब के जरिये बुक कराया जा सकेगा आज के लिए इतना ही अगली बर फिर लोचेंगे पास्टा जुकी बड़ी खबरों के साथ ताजा अपडेट्स के लिए अर्थपरकास टीवी को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें